स्टूडेंट्स, कभी आपने अगर ऑब्जर्व किया हो तो क्या आपने देखा है कि लिक्विड का जो ड्रॉप होता है वो हमेशा स्फेरिकल क्यों होता है? दूसरी बात, पानी जब भी कहीं फैलता है, जैसे यहाँ पे पानी गिरा हुआ है, तो ये स्मॉल से पडल क्यों बना लेता है? ऐसे, ये देखो, बड़ी अजीब सी शेप बनती है, ऐसा लगता है जैसे हल्का सा पानी मुड़ा हुआ है। ऐसे क्यों होता है? तीसरा, पानी का हर बबल स्फेरिकल क्यों होता है? जैसे मैंने ऊपर की भी बात की है ना, ये सोप बबल है, ये स्फेरिकल क्यों है? और जो वाटर स्ट्राइडर्स होते हैं ये पानी के ऊपर इतनी आसानी से कैसे चल लेते हैं? इन सारे सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में ढूंढेंगे जिसका नाम है the concept of surface tension. तो आज हम समझेंगे कि Surface Tension क्या होती है, ये काम कैसे करती है। Let's start. ये Surface Tension होती क्या है? देखो, surface tension is the tendency of liquid surface to shrink into the minimum surface area possible. इसका मतलब ये है कि Surface Tension किसी लिक्विड सरफेस की वो प्रॉपर्टी है जिसके कारण वो स्टेबिलिटी अचीव करने के लिए मिनिमम सरफेस एरिया में फिट होने की कोशिश करता है। लेकिन वो ऐसा करता कैसे है, चलिए समझते हैं। अब आप एग्जाम्पल लीजिए इस ग्लास ऑफ वाटर की। अब इस ग्लास ऑफ वाटर में दो पानी के मॉलिक्यूल्स हैं, H2O, H2O, ठीक है। अब ये जो दो ग्लास के मॉलिक्यूल्स हैं, वैसे तो ग्लास में बहुत सारे, मतलब पानी में बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, हम इन दो मॉलिक्यूल्स के बारे में ही बात करते हैं। ये दो मॉलिक्यूल्स आपस में एक फोर्स लगा के एक दूसरे को खींचेंगे, उस फोर्स को हम बोलेंगे कोहेसिव फोर्स। क्या होती है कोहेसिव फोर्स? कोहेसिव फोर्स एक ऐसी फोर्स होती है जो लाइक मॉलिक्यूल्स में एक्ट करती है। मतलब पानी का मॉलिक्यूल पानी के मॉलिक्यूल को अपनी तरफ खींचेगा due to a force called cohesive force. दूसरी बात, ये आप ध्यान से देखो, ये जो ग्लास का सरफेस है इसमें भी कुछ, इसके बाहर देखो कुछ छोटे-छोटे ये, ये देखो, ये वाले पानी के कुछ मॉलिक्यूल्स हैं। अब ग्लास के सरफेस पे भी ये पा-, पानी, कुछ थोड़ा सा पानी चिपका हुआ है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ग्लास का मॉलिक्यूल है वो पानी के मॉलिक्यूल को अपनी तरफ खींच रहा है या खींचे हुए है with a force called adhesive force. Adhesive force वो फोर्स होती है जो डिफरेंट काइंड के मॉलिक्यूल्स में लगती है। अब कोहेसिव फोर्स वो होती है जो दो सेम काइंड ऑफ मॉलिक्यूल्स पे लगती है। मतलब पानी जब पानी के मॉलिक्यूल को खींचेगा तब लगेगी कोहेसिव फोर्स, लेकिन जब ग्लास का मॉलिक्यूल पानी के मॉलिक्यूल को खींचेगा तब लगेगी एडहेसिव फोर्स। ठीक है, इतना समझ में आया? आगे चलते हैं। अब इस ग्लास ऑफ वाटर में आप इस मॉलिक्यूल को देखिए। अब इस मॉलिक्यूल को देखने के लिए जरा यहां पे देखते हैं, इस वाले एरिया में देखो, ये वाला molecule is surrounded by so many water molecules. ठीक है, ये सारे पानी के मॉलिक्यूल्स हैं, मतलब ये वाला मॉलिक्यूल आसपास बहुत सारे पानी के मॉलिक्यूल से घिरा हुआ है। जाहिर सी बात है ये सारे मॉलिक्यूल्स इस वाले मॉलिक्यूल को कोहेसिव फोर्स से खींचेंगे। अब क्योंकि हर मॉलिक्यूल ऊपर और नीचे, लेफ्ट और राइट में बिल्कुल बराबर हैं, तो इस मॉलिक्यूल पे लगेगी नेट force zero. इसका मतलब इस मॉलिक्यूल पे कोई नेट force नहीं लगेगी, this molecule will be stable. अब थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। आप पानी की दो लेयर्स को एज्यूम कीजिए, ये वाली लेयर और ये वाली layer, layer one, layer two. अब ये, ये जो पानी की सबसे ऊपर वाली लेयर है, इसको एयर के मॉलिक्यूल्स खींचने की कोशिश करेंगे, लेकिन एयर के मॉलिक्यूल्स में इतनी force नहीं होती कि वो पानी के मॉलिक्यूल्स को अट्रैक्ट कर लें। एक्सपेरिमेंट्स ये बताते हैं कि पानी और पानी के मॉलिक्यूल की आपस की कोहेसिव force बहुत ज्यादा स्ट्रांग होती है, जिसके कारण लेयर टू वाले मॉलिक्यूल्स लेयर वन वाले मॉलिक्यूल्स को नीचे की तरफ खींचने की कोशिश करेंगे। इसके कारण जो पानी का ऊपर वाला सरफेस है, ऊपर वाला सरफेस, ये जैसे ये वाला सरफेस, इस पे एक नेट force लगेगी डाउनवर्ड्स, ठीक है, ये वाला सरफेस है, इस पे नेट force लगेगी डाउनवर्ड्स। इस सरफेस को ऐसा फील होगा कि जैसे किसी ने चद्दर को चारों तरफ से खींच लिया हो, मतलब it will act like a stretched membrane, जैसे ये होती है, देखो ये वाली स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन, जैसे कोई शीट किसी ने खींच दी हो, मतलब पानी का जो मॉलिक्यूल है वो खींची हुई चद्दर या खींची हुई शीट की तरह बिहेव करता है। लेकिन इससे होता क्या है, इससे ये होता है कि upper surface of water will start to act like a cushion. तो ये एक कुशन की तरह बिहेव करता है। अब जब ये कुशन की तरह बिहेव करने लगता है तो वाटर के जो स्ट्राइडर्स, ये जो वाटर स्ट्राइडर्स होते हैं, ये आराम से पानी के ऊपर तैर लेते हैं। वो इसलिए क्योंकि वाटर स्ट्राइडर का जो वेट होता है वो बिल्कुल इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। दूसरा रीजन ये कि जो वाटर स्ट्राइडर है वो इतना हैवी नहीं होता कि वो पानी की surface tension को किसी तरीके से पेनिट्रेट कर सके, इसलिए ये वाटर स्ट्राइडर्स बड़े आराम से पानी के ऊपर तैरते रहते हैं, क्योंकि पानी की जो ऊपर वाली लेयर होती है it start to behave like a cushion. ठीक, समझ में आया? आगे चलते हैं। ये देखो, all bubbles are spherical due to surface tension. अब ये देखो, ये जो पत्ते के ऊपर जो ये पानी का ड्रॉप है, अब इसमें जो पानी के छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स हैं, इन्होंने एक दूसरे को कोहेसिव force से खींचा हुआ है। अब पानी फैल पत्ते के ऊपर बिल्कुल स्प्रेड होने की बजाय, फैलने की बजाय बिल्कुल स्फेरिकल सरफेस में सिमट गया। क्यों? Because it tries to acquire minimum surface area, maybe to have maximum stability. इधर, इधर देखो, जब ये पानी की स्ट्रीम नीचे जाने लगी तब ये टूट गई। टूटते टूटते पानी के मॉलिक्यूल ने दूसरे पानी के मॉलिक्यूल को और दूसरे ने तीसरे को, ऐसे करते करते सभी मॉलिक्यूल्स ने एक दूसरे को खींचना स्टार्ट कर दिया, so that they should acquire the minimum surface area. अब मिनिमम सरफेस एरिया के चक्कर में ये एंड में जाते जाते क्या हो गए, स्फेरिकल। तो इसलिए surface tension इस तरीके से काम करती है ताकि जो पानी की लेयर है या जो सरफेस है वो मिनिमम सरफेस एरिया एक्वायर करे ताकि उसको मैक्सिमम स्टेबिलिटी मिल सके। ठीक है, तो I hope students आपको ये जो वीडियो है बहुत अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगली वीडियो लेके जल्द हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए गुड बाय। और इस वीडियो को देख के आप मुझे रिव्यू जरूर देना। Thank you.